हेलो फ्रेंड्स, मैं स्मृति आपका अपने YouTube channel Techno Art Made Easy में स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज का मेरा यह video art fundamental art series का थर्ड पार्ट है। मैंने art fundamental art series पे और भी वीडियो बनाए हैं। अगर आपने मेरे वह वीडियो नहीं देखे हैं तो उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, आप वहां से जाके वो वीडियो देख सकते हैं। फ्रेंड्स, आज मैं यहाँ पे बात करूँगी Shape और Form की। Shape जिसे हिंदी में हम कहते हैं आकार, Form जिसे हम हिंदी में कहते हैं रूप। कहीं कहीं पे Shape और Form को दो अलग एलिमेंट्स माने गए हैं, बट मैं आज यहाँ पे Shape और Form दोनों को एक साथ समझाऊंगी क्योंकि इन दोनों में एक बहुत छोटा सा डिफरेंस होता है। ये सारी बातें आज मैं अपने इस वीडियो में बताऊंगी कि Shape और Form क्या होता है, किसे कहते हैं, ये कितने प्रकार के होते हैं, इन दोनों के बीच में क्या डिफरेंस है और इसका कैसे यूज़ होता है। ये सारी बातें आज मैं अपने इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो ज़्यादा टाइम ना लेते हुए मैं अपना वीडियो स्टार्ट करती हूँ। Shape, Shape का अर्थ है आकार। बेसिकली किसी भी ऑब्जेक्ट के दो आयाम होते हैं, ऊंचाई और चौड़ाई। इस ऊंचाई और चौड़ाई को हम लाइंस, टोन, कलर, टेक्सचर और पर्सपेक्टिव के द्वारा अपने, अ, पिक्चर में दिखाते हैं। ये हो गई हमारी Shape की परिभाषा। अब हम बात करते हैं Form की। Form उसे कहते हैं जिसमें लंबाई, चौड़ाई के साथ-साथ ऊंचाई और गहराई भी होती है। तो मेन यहाँ पे अंतर होता है Shape और Form में डायमेंशनल का। Shape की बात करें तो Shape हमारा होता है टू डायमेंशनल और Form की बात करें तो Form हमारा होता है थ्री डायमेंशनल। सभी प्रकार के शेप्स उसको अगर हम डिवाइड करते हैं तो हम दो टाइप्स के Shape देखते हैं, जिसमें फर्स्ट आता है हमारा जियोमेट्रिक Shape. जियोमेट्रिकल फॉर्म्स और Shape, इस विशेष रूप से इसे हम रेगुलर Shape या नियमित आकार भी कहते हैं। इसके एग्जाम्पल हम देखें तो सर्कल, ट्रायंगल, स्क्वायर, रेक्टेंगल, ये सारे ज्योमेट्रिकल Shape के एग्जाम्पल हैं। अगर इसको और क्लियर करें तो हम अपने, अ, डेली लाइफ में जितने ऑब्जेक्ट्स देखते हैं घरों में, जैसे टीवी है, फ्रिज है, कूलर है, एसी है, या बहुत सारे ऑब्जेक्ट हैं, ये सारे रेगुलर Shape या ज्योमेट्रिकल Shape कहलाते हैं।
नेक्स्ट हम बात करते हैं इरेगुलर Shape. इरेगुलर Shape जिसे हम कहते हैं ऑर्गेनिक Shape. ऑर्गेनिक Shape क्या होते हैं? ये रेगुलर Shape से बिल्कुल अपोजिट होते हैं। इसमें हम अगर एग्जाम्पल के तौर पे देखें तो जैसे ये है एक पेड़, उसकी बहुत सारी टहनियाँ जिसके अलग-अलग आकार होता है, या क्लाउड्स हो गए, हिल्स हो गए, और हम बात करें फ्लावर की और सीड्स, जो प्लांट सीड्स होते हैं, प-, बीज होते हैं, ये सारे जो हमारे Shape होते हैं जो फ्री Form होते हैं, ये सभी Shape हमारे कहलाते हैं इरेगुलर Shape. अब हम देखते हैं डिफरेंस बिटवीन Shape और Form. Shape और Form में मैंने पहले ही बताया है कि मेन डिफरेंस होता है डायमेंशनल का। Shape बेसिकली हमारा होता है टू डायमेंशनल, जैसे पेंटिंग। पेंटिंग में हम क्या करते हैं, जब देखते हैं सामने लंबाई और चौड़ाई हमें पेपर पे दिखती है या बनी हुई होती है, तो इसको हम बोलते हैं टू डायमेंशनल। और ये बेसिकली ज्योमेट्रिकल ज़्यादा होते हैं, ज्योमेट्रिकल Form में ज़्यादा होते हैं, जैसे स्क्वायर है, सर्किल है, और ये वो ज्योमेट्रिकल के साथ साथ ऑर्गेनिक भी होते हैं, मैन मेड नहीं होते हैं और फ्री Form होते हैं। इसका जो सबसे अच्छा एग्जाम्पल मैंने बताया वो होता है हमारा पेंटिंग में, जिसे हम चित्र में बहुत अच्छे से देख सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं जब Form की, तो Form हमारा होता है, Form में हमारी हाइट और उसके बाद विथ और लेंथ और उसके साथ साथ डेप्थ भी होती है। तो इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल अगर हम देखें तो वो हमें देखता है, दिख-, देखने को मिलता है स्कल्पचर में इसका। और अगर ज्योमेट्रिकल Form की, ज्योमेट्रिकल Shape में बात करें तो ये हो गया कोन और क्यूब। जैसे कोन और क्यूब देखेंगे तो उसमें हमें उसकी गहराई भी दिखाई देती है। एक ये पिक्चर है, इससे आपको और ज़्यादा डिफरेंस समझ में आएगा। ये बहुत फेमस आर्टिस्ट वॉन गो की पेंटिंग है, स्टेरी नाइट, ये सभी को पता होगी शायद। ये है टू डी, इसमें हमें लंबाई और चौड़ाई ही पेपर में जो दिख रहा है। बट अब हम बात करते हैं three D. Three D means आ गया Form, इसको हम बोलेंगे Form. और ये है हमारा हेनरी मू-, हेनरी मूर की एक पेंटिंग है। इसमें हमें लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई के साथ साथ पिक्चर में एक डेप्थ भी दिखाई दे रही है, तो इसको हम बोलेंगे Form. तो Form और Shape को हम एक साथ रख के इसीलिए पढ़ते हैं ताकि हमें समझने में आसानी रहती है। अब हम बात करते हैं टू डायमेंशनल। टू डायमेंशनल जैसे ये पेंटिंग है, ये पहले ही बताया मैंने, इसमें लेंथ और विथ होती है, मतलब लंबाई और चौड़ाई तो होती है बट उसमें गहराई नहीं दिखाई देती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं थ्री डायमेंशनल की। ये एक पिक्चर है, इसमें कैसे टोन, कलर और टेक्सचर के द्वारा इसे थ्री डी इफेक्ट दिया गया है। ये भी एक Shape है, तो ये Shape जो होता है हमारा, ये कहलाता है हमारा थ्री डायमेंशनल Shape.
अब हम बात करते हैं कुछ ऐसे Shape भी होते हैं जैसे पिक्चर में, जिससे पिक्चर में क्लियर समझ में आता है कि ये एक्चुअल में है क्या, जिसे हम बोलते हैं रिप्रेजेंटेशनल Shape. ये बेसिकली ऐसे होते हैं, अगर हमने नेचर में लैंडस्केप ड्रॉ किया है तो उसमें जो ट्री होता है या स्टिल लाइफ बनाया है उसमें जो भी हमारे फ्रूट्स होते हैं और पोर्ट्रेट में जो भी फिगर होता है तो वो सारे जो होते हैं उसको हम बोलते हैं रिप्रेजेंटेशनल Shape. रिप्रेजेंटेशनल Shape में क्या होता है, ये बेसिकली कलर, टोन और टेक्सचर के द्वारा ही बनाया जाता है। और इसमें हम पिक्चर से और ज़्यादा आपको क्लियर हो जाएगा कि रिप्रेजेंटेशनल Shape एक ही नज़र में देख के हमें समझ में आ जाता है। जैसे इस पिक्चर में पॉल सेजान का जो ये पेंटिंग है स्टिल लाइफ का, इसमें हमें समझ में आ जाता है कि फ्रूट्स हैं। देन जो अदर एक पेंटिंग और है, इसमें हम किसी और आर्टिस्ट के ऐसे ही है, इसमें हम देखेंगे कि ये फ्लावर्स है। तो ये सारे Shape हमारे कहलाते हैं रिप्रेजेंटेशनल Shape. नेक्स्ट हम बात करते हैं एब्स्ट्रैक्ट Shape की। एब्स्ट्रैक्ट Shape क्या होते हैं, इसको हिंदी में बोलते हैं अमूर्त। अमूर्त का मतलब होता है कि जो ज्योमेट्रिक Shape भी हो सकता है और ऑर्गेनिक Shape भी हो सकता है। मतलब इसमें जब हम काम करते हैं तो हम पूरी तरह फ्री होते हैं, हम किसी भी अपने मस्तिष्क में आए हुए विचारों से किसी भी तरह का कोई भी आकार या कोई भी रूप अपनी पिक्चर में लाते हैं। रशियन आर्टिस्ट कांडिस्की ने इसमें बहुत अच्छा काम किया था। उन्होंने ज्योमेट्रिकल Form को एब्स्ट्रैक्ट Shape में प्रेजेंट करके बहुत सी पेंटिंग्स बनाई थी। फिर हम बात करते हैं अब पॉजिटिव Shape और निगेटिव Shape की। दो और एक बहुत अच्छी बात है कि पॉजिटिव Shape और निगेटिव Shape में क्या होता है कि बेसिकली जो पॉजिटिव Shape होता है वो हमारा एक्चुअल Shape होता है, मीन्स ये फिजिकल Form होता है, पेंटिंग का मेन ऑब्जेक्ट Shape होता है, ये मेन फोकस होता है। और जो नेक्स्ट होता है निगेटिव Shape, उसको हम बोलते हैं जो हमारा पॉजिटिव Shape होता है उसके आसपास का जो भी एरिया होता है, जो भी बैकग्राउंड होता है, उसे हम बोलते हैं निगेटिव। ये देखिए पिक्चर से और क्लियर होगा। ये क्लाउड मोने की पेंटिंग है जिसमें जो ट्रीज दिख रहे हैं आपको, ये सारे हमारे हो गए पॉजिटिव Shape. और जो इसके पीछे का जितना फील्ड है, क्लाउड्स है, जो भी बैकग्राउंड दिख रहा है, वो सारा Shape हमारा हो गया निगेटिव Shape. एक और पेंटिंग से क्लियर करते हैं। हाँ, इसमें हम देखेंगे जितने भी क्लाउड्स हैं, जो बादल हैं, वो अब हमारे आ गए पॉजिटिव Shape में, और जो उसके पीछे का जो स्काई आपको ब्लू दिख रहा है वो सारा हमारा हो गया निगेटिव Shape में।
अब इसी में आगे बढ़ते हैं और हम बात करते हैं अब डेकोरेटिव Shape की। डेकोरेटिव Shape क्या होते हैं? ये एक अलग-अलग प्रकार के पैटर्न बना के, जिसमें ज्योमेट्रिकल Form भी और ऑर्गेनिक Form भी, दोनों Form का यूज़ करके हम बनाते हैं। इसके एग्जाम्पल पे अगर हम हिस्टोरिकल पुराने उस पे चलें तो देखेंगे जैसे चाइनीज़ आर्ट में या मुग़ल काल में जो भी कला होती थी उसमें जो बॉर्डर वगैरह बनाए जाते थे, और जापानीज़ और अरेबियन जो भी कलाकारी होती थी उन सब में इस प्रकार के डेकोरेटिव Shape का बहुत यूज़ होता था। ये स्पेशली ज्यामिति अलंकरण, जिसमें कि फूल पत्ती, फूल पत्ती को ट्रायंगल के Shape में या ऑर्गेनिक Shape में, दोनों मतलब दोनों को मिला के भी हम इसको बनाते थे। अब हम बात करते हैं ट्रांसपेरेंट Shape और ओपाक्यू, इसको बोलते हैं अपारदर्शी। इसमें भी हम एक Shape के पीछे दूसरे Shape को देख सकते हैं। इसको हम स्पेशली कलर के द्वारा इसका इफेक्ट लाते हैं। इस पिक्चर से आपको और क्लियर होगा। तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी Shape और Form के ऊपर आज का ये वीडियो। आई होप आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। जैसा कि मैंने अपने पिछले वीडियो में भी एक क्वेश्चनायर तैयार किया था ताकि आपको टॉपिक को क्लियर होने में आसानी हो, ऐसे ही मैंने आज के इस टॉपिक पे Shape और Form पे भी एक क्वेश्चनायर तैयार किया है और उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। आप उस लिंक पे जाके उस question को सॉल्व करिए और जिससे आपको समझ में आएगा कि आपको टॉपिक कितना क्लियर हुआ। अगर आपको इस टॉपिक से रिलेटेड अगर कोई क्वेश्चंस हो तो आप मुझे कमेंट्स करके ज़रूर पूछ सकते हैं। आई होप आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें जिससे आपको टाइम टू टाइम मेरे लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।